हेलो स्टुडेंट्स, आई एम रविन सिंग से सौधिया, इस वीडियो में मैं आपको पढ़ाऊंगा 11th क्लास की निव टेक्स्ट बुक, हॉर्न बिल की प्रोस का फस्ट लेसन, दे पोट्रेट अफ ए लेडी, इसके लेखक हैं खुश्वन सिंग, जो के एक भारती लेखक है उन्होंने अपनी और्टो आयोग्रेफी, अपनी आत्मकत्हा में, अपनी दादी के जीवन और उनके साथ उनका अपना कैसा रिलेशन था, उसके वारे में बहुत कुछ लिखा है वे एक धार्मेग और एक आदर्श महिला थी, उनके जीवन की बहुत सुंदर तश्वीर उन्होंने बड़े रोचक डंग से इस कहानी में पेश की है लेशन शुरू करने से पहले लेखक के बारे में भी संक्षेप में थोड़ी जानकारी हम आपको देते हैं तो चलिए शुरू करते हैं एवार्ड अउथर खुश्वंत सिंग वाज बौड इन 1915 इन पाकिस्तान खुश्वंत सिंग पाकिस्तान में 1915 में पैदा हुए थे ही डाइड ओन मार्च 20 तुटाउजन फॉर्टीन और 20 मार्च 2014 में उनकी मृत्ति हो गई दे पोट्रेट अफ ए लेड़ी इस पार्ट अफ एन आटोबाइओग्राफी बाई खुश्वंत सिंग पोट्रेट अफ ए लेड़ी खुश्वंत सिंग के द्वारा उनकी अपनी आत्म कथा का ही एक भाग है इन इस स्टोरी दा ओथर द्रॉज ए पैंट पोट्रेट अफ इस ग्रेंड मदर इस काहनी में लेखक अपनी दादी का चरत्रशित्रन करते हैं दूसरे शब्दों में ये कहानी एक पोटे के द्वारा अपनी दादी के लिए एक सुंदर स्रद्धान जली है मेरी दादी हर किसी की दादी की तरह एक बुड़ी औरत थी शी एक बुड़ी और जुरीदार थी जैसा के मैं उन्हें जानता था लोग कहते थे के वे कभी यंग और सुंदर देखती थी और उनके शायद एक पती भी थे लेकिन उस पर विश्वास करना बहुत मुश्किल था मेरे दादा जी का चित्र ड्रोइंग रूम में चिमनी वाली अंगीठी के ऊपर बनी ताक के ऊपर लटका रहता था He wore a big turban and loose fitting cloths तश्वीर में उन्होंने एक बड़ी पगड़ी और धीले डाले कपड़े पहने हुए थे His long white beard covered the best part of his chest and he looked at least a hundred years old उनकी लंबी और सफेद दाड़ी ने उनके सीने का लगबग पूरा हिस्सा cover कर रखा था और वे देखने में कम से कम सो वर्स के दिखते थी He did not look the sort of person he would have a wife or children वे ऐसे व्यक्ति नहीं दिखते थे कि उनके कोई बीबी या बच्चे होंगे He looked as if he could only have lots and lots of grandchildren में देखने में ऐसे लगते थे जैसे कि उनके सिर्फ बहुत सारे पोते और पोतिया ही होंगी As for my grandmother being young and pretty the thought was almost revolting और मेरी दादी जवान और आकरशक रही होंगी ये बात मेरी ये पचाना बहुत मुश्किल था She often told us of the games she used to play as a child वे अकसर हमें उन खेलों के बारे में बताया करती थी जो वे बच्पन में खेला करती थी That seemed quite absurd and undignified on her part और ये उनके लिए बड़ा बेतुका और अशोब निये लगता था And we treated it like the favors of the prophets she used to tell us और जैसा के वो हमें बताया करती थी ये हमें पेगंबरों की कहानियों की तरह हम इसे समझते थी She had always been short and fat and slightly bent वे हमेशा छोटी, मोटी और थोड़ी जुकी हुई थी Her face was a criss-cross of wrinkles running from everywhere to everywhere और उनका चहरा चहरे पर हर जगे आडी तिर्ची जुरिया थी No We were certain She had always been as we had known her नहीं हमें ये पूरा बिस्वास था के वो हमेशा वैसी थी जैसा के हम उन्हें जानते थी Old, so terribly old that She couldn't have grown older पे बुड़ी और इतनी ज़्यादा बुड़ी थी के वो और ज़्यादा बुड़ी नहीं हो सकती थी And had stayed at the same age for 20 years और बीस साल से वे वैसी ही बनी हुई थी She could never have been pretty वे कभी आकर सक नहीं हो सकती थी But she was always beautiful लेकिन वे हमेशा सुन्दर थी She hobbled about the house in spotless white With one hand resting on her waist To balance her stoop And the other telling the beads of her rosary वे अपने घर में हमेशा लंगडाते हुए चलती थी और बेदाग सफेद कपड़े पहने हुई और उनका एक हाथ अपने जुकाव को बेलेंस करने के लिए कमर के उपर रहता था और दूसरे हाथ से वे अपनी जप माला के मनकों को गिंती रहती थी Her silver locks were scattered Untidily over her pale, puckered face And her lips constantly moved in inaudible prayer उनके सफेद बालों के गुच्छे उनके पीले और जुरिदार चेरे के उपर बेतर्तीव धंग से फैले रहते थे And her lips constantly moved in inaudible prayer और उनके होट लगातार प्राट्थना में चलते रहते थे जो सुनाई नहीं देती थी Yes, she was beautiful हाँ, वे सुन्दर थी She was like the winter landscape in the mountains वे पाड़ों का जैसा शर्दियों में नजा रहा होता है वैसी दिखती थी An expense of pure white serenity, breathing, peace and contentment एक शुद्ध, सफेद, निस्तब्धता का विश्तार जिसमें के शांती और संतोस से भरा हुआ My grandmother and I were good friends मैं और मेरी दादी एक अच्छे मित्र थे My parents left me with her when they went to live in the city मेरे माता-पिता जब वो सहर में रहने लिए चले गए तब वे मुझे उनके साथ छोड़ गए and we were constantly together और तब से हम लगातार साथ थे She used to wake me up in the morning and get me ready for school वे मुझे सुवह जगा देती थी और स्कूल के लिए मुझे तयार करती She had her morning prayer in the monotonous sing song while she bathed and dressed me in the hope that I would listen and get to know it by heart वे अपनी सुवह की प्रार्थना एक लेबद्ध तरीके से गा करके किया करती थी while she bathed and dressed me in the hope जब मुझे वो नहाने के लिए नहलाती थी और ये कपड़े पहनाती थी इस आशा में that I would listen and get to know it by heart कि मैं उन्हें अच्छी तरह से सुनूँगा और अच्छी तरह से याद कर लूँगा I listened because I loved her voice but never bother to learn it मैं उनकी प्राथना को इसलिए सुनता था क्योंकि मुझे उनकी आवाज पसंद थी लेकिन उसे सीखने के लिए मैंने कभी कोई कष्ट नहीं उठाया Then she would fetch my wooden slate फिर वे मेरी लकडी की बनी हुई slate लाती which she had already washed and plastered with yellow chalk जिसे वो पहले ही दो चुकी होती और पीली खड़िया से पोच चुकी होती थी एक चोटा मिटी का बना हुआ स्याई का दबात and a red pen और एक लाल कलम tie them all in a bundle और उन सब को एक bundle में बांद कर and hand it to me और उन सब को वो मुझे सौप देती थी After breakfast of a thick stale chapati with a little butter and sugar spread on it we went to school थोड़े मक्खन और चीनी से चुपडी हुई मोटी और बासी रोटी खाकर नास्ता करने के बाद हम इस्कूल जाते थी she carried several stale chapatis with her for the village dogs वे गाओं के कुत्तों के लिए अपने साथ बहुत सारी बासी रोटी लाया करती थी मेरी दादी हमेशां मेरे साथ स्कूल इसलिए जाय करती थी क्योंके इस्कूल मंदर से जुड़ा हुआ था the priest taught us the alphabet and the morning prayer उजारी हमें वर्णमाला और सुबै की प्राथना से खाती थी while the children sat in the row on either side of the veranda singing the alphabet and the prayer in a chorus my grandmother sat inside reading the scriptures जब बच्चे वराणा के दोनो तरफ पंक्तियों में बैठकर वर्णमाला और प्राथना एक स्वर से गाते थी my grandmother sat inside reading the scriptures तो मेरी दादी अंदर बैठकर धर्म ग्रंतों को पड़ रही होती when we had both finished और जब हम दोनो अपना काम समाप्त कर लेते we would walk back together तो हम साथ साथ बापस जाते थे this time the village dogs would meet us at the temple door इस सवे गाउं के कुत्ते हमें मंदर के दरवाजे पर मिल जाते थे they followed us to our home growling and fighting with each other for the chapatis we threw to them वे हमारे पीछे पीछे घर तक आते थे गुर्राते हुए और लड़ते हुए एक दूसरे से उन रूटियों के लिए जो हम उन्हें खाने के लिए फैंक देते थे when my parents were comfortably settled in the city they sent for us जब मेरे parents शहर में अच्छी तरह से बस गए उन्होंने हमें वहीं पर बुला लिया that was a turning point in our friendship और वही मेरी और दादी की friendship के बीच में थोड़ा बदलाव आ गया although we share the same room my grandmother no longer came to school with me I used to go to an English school in a motor bus there were no dogs in the streets and she took to feeding sparrows in the courtyard of our city house वहाँ पर सड़क पर कुटे तो थे ही नहीं अब मेरी दादी माने शहर के हमारे घर में के आंगन में चड़ियों को वो दाना खिलाया करती थी as the years rolled by we show less of each other जैसे जैसे वर्स गुजरते गए हम एक दूसरे के साथ बहुत कम वर्ट विताय करते थे for some time she continued to wake me up and get me ready for school कुछ समय तक उन्होंने मुझे जगाना और मुझे इस्कूल के लिए तयार करना जारी रखा when I came back she would ask me what the teacher taught me जब मैं स्कूल से बापस आता था तुम उट से पूछती थी के teacher ने क्या पड़ाया था I would tell her English words and little things of western science and learning the law of gravity, Archimedes principle, the world being round etc मैं उन्हें कुछ English शब्दों में western पाश्यात्य साइंस की बातें बताता था और law of gravity गुरुत्वाकरशन का नियम Archimedes का सिर्दांत और प्रत्वी गोल है इस तरह की बातें बताया करता था this made her unhappy और इससे वे नाखुष हो जाती थी she could not help me with my lessons वे मेरी पढ़ाई में मेरी मदद नहीं कर पाती थी she did not believe in the things they taught us at the English school और वे इस बात पर बिस्वास नहीं करती थी जो चीज़ें हमें इंग्लिस स्कूलों में पढ़ाई जाती थी and was distressed that there were no teaching about God and the scriptures और वे इस बात से दुखी थी कि स्कूल में ईश्वर और धर्म गंतों की कोई सिक्षा नहीं दी जाती one day I announced that we were being given music lessons एक दन मैंने उन्हें बताया कि स्कूल में हमें संगीत की सिक्षा भी दी जाती है she was very disturbed यह सुनकर वे बहुत दुखी हो गई to her music had lewd associations उनके लिए संगीत एक कामक और ब्यवचार से सम्मध चीज़ थी it was the monopoly of harlords and beggars उनका मानना था कि संगीत कि उल्वैश्याओं और बिकारियों के लिए है and not meant for gentle folk और भद्र पुरसों का इससे कोई वास्ता नहीं है she said nothing but her silence meant disapproval संगीत की बात सुनकरोना मुझसे कुछ नहीं कहा लेकिन उनकी चुपी या बताती थी कोई इससे असहमत थी she rarely talked to me after that उसके बाद शायदी नहीं कभी मुझसे बात की हूँ when I went up to university I was given a room of my own जब मैं विश्व विद्धाल में पढ़ने के लिए जाने लगा तो मुझे मेरा कमरा दिला दिया गया the common link of friendship was snapped अब मेरी दादी के साथ दोस्ती की कडी तूट गई my grandmother accepted her seclusion with resignation और मेरी दादी माने अब एकांत चुपचाप स्वीकार कर लिया she rarely left her spinning wheel to talk to anyone उनोंने अपने चर्खे को छोड़कर शायदी किसी से बात की हो from sunrise to sunset she said by her wheel spinning and reciting prayers सूर्यो दैसे सूर्यास तक वे अपने चर्खे पर सूथ कातती रहती थी और प्रार्थनाओं का पाठ करती रहती थी lesson के end में है glossary दी हुई है और इसमें important meanings है इन meanings को याद करना बहुत जरूरी है बिना इसके किसी भी lesson का explanation बहुत difficult है अब किसी भी passage को अच्छी तरह से explain नहीं कर सकते इसलिए इनको भी अच्छी तरह से याद करें इसका Hindi meaning भी समझें और English meaning भी अच्छी तरह से याद करें वीडियो को pause करके आप इन्हें बार-बार repeat कर सकते हैं या copy में note भी कर सकते हैं फर्स्ट वर्ड है wrinkled जुरीदार प्रैटी आकर्शक मेंटल पीस अंगी ठीकी कानस जो अंगी ठीके चारों तरफ वोडन या इस टून का जो structure बना रहता है lots of बहुत से the thought was almost revolting तो विचार जिससे वो संतुष्ट नहीं थे absurd पेतुका असंगत अंडिगनिफाइड अशोबनी क्रिस-क्रॉस आडातिर्शा हो बिल्ड बेढंगी चलती थी थोड़ी सी लंगडाते हुए चलना बेढंगी चार इस्टुप बैंट इस्टुप पोश्चर जुकाव बीड्स माला के मन के रोजरी जपमाला लॉक्स बंचेज ऑफ हेर बालों का जूड़ा या बालों के गुच्छे या लेडी जो जूड़ा बांद लेते हैं उसे लॉक कहते हैं स्केटर्ड फैले हुए मोनोटोनस नीरस अंटाइडीली बेतर्तीव ढंग से पकर्ड जुरीदार कॉंस्टेंटली लगातार इनोडीबल जो सुनाई न दे सके लेंड्सकेप भूद्रश्य जमीन का वो द्रश्य दूर दूर तक उसे लेंड्सकेप कहते हैं एन एक्सपेंस ओफ प्योर वाइट सेरेनिटी हिमाच छादित बर्फ से डकी हुई परवत पार्ष परवत की चोटियां जो शांत चित्र के समान दिखाई देती हैं सेवरल कई बहुत सारी सिंग सोंग ऐसी आवाज जिसने उची और नीची लेकी पनराब्रती हुई बाई हार्ट मुझवानी बौदर्ड परवाकी फैच माने लाना टिनी बहुत छोटा टेल बासी रोल्ड बाई गुजर्ते हुए कोरस समवेत अश्वर स्किप्चर्स धर्मगरंथ ग्रोलिंग गुर्राते हुए सेंट फॉर बुलाया अ टर्निंग पॉइंट इस्थान और समय का वो बिंदु जो कि बहुत नाजुक हो नाजुक बिंदु मौनोपॉली एकादेकार डिस्ट्रेस्ट दुखी हुई एनौंस्ट गोशना की लिवड लंपट कामोग इस्नैप्ड तूट गई हालोट्स वैश्या डिसेप्रूबल असहमती रेरली बहुत कम अकेला पन शुपचाप स्वीकार किया थैंक्स वाचिंग यदि वीडियो आपको पसंद आया हो इसको लाइक और शेयर करें ता मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को भी दबाएं जिससे आगे आने वाली वीडियो की अपडेट आपको समय पर मिलती रह